अवेलेबल लोन ऑफ़र, देखिए आप लोगों के सामने अभी दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे एक लाख का लोन ऑफ़र है, तीन लाख का लोन ऑफ़र है, यहाँ पे चार लाख का और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर दस लाख तक का भी लोन ऑफ़र निकल कर सामने आ रहा है। और ये जितने भी लोन हमें मिल रहा है ना, इस पर सिर्फ जीरो पॉइंट पाँच परसेंट पर डे के हिसाब से इंटरेस्ट देना होगा। और ये जितने भी लोन हमें ऑफ़र किया जा रहा है, इन सभी लोन को लेने के लिए मेरा CIBIL SCORE का रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि बिना CIBIL SCORE को चेक किए हुए ये कंपनी लोन प्रोवाइड करवाता है। और आज के इस वीडियो में हम लोग LIVE PROOF अप्लाई करके आप लोगों को दिखाने वाले हैं, जो कैसे कर कर आपको अप्लाई करना है, कितना इंटरेस्ट लगेगा, कौन सा एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन का रेटिंग क्या है, डाउनलोड क्या है, क्या ये एप्लीकेशन आरबीआई एनबीएफसी से लाइसेंस प्राप्त है या नहीं है, और क्या इस कंपनी से हमें लोन लेना चाहिए या नहीं। तो फ्रेंड, अगर आपका CIBIL SCORE ख़राब है, आप लोन तो लेना चाहते हैं लेकिन आप एक ऐसा एप्लीकेशन ढूंढ रहे हैं जो बिना CIBIL SCORE पर लोन देता हो, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर इस एप्लीकेशन के बारे में हर एक डिटेल्स बताने वाला हूँ, साथ में मैं आप लोगों को विथ PROOF अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा और बेल वाले नोटिफिकेशन को बेल आउट करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो सबसे पहले देखिए, एप्लीकेशन में जैसे ही आप अंदर आएंगे, इसका कुछ इस प्रकार का लोन ऑफर आप लोगों के सामने आ जाएगा। अब मान लेते हैं कि इस लोन को हम लेना चाहते हैं, तो सिंपल सा यहाँ पे सिलेक्ट लोन का जो ऑप्शन है उसके ऊपर हम क्लिक कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि भैया हमारा जो लिमिट है वो एक लाख का है, लेकिन मैं एक लाख लेना नहीं चाहता हूँ। मैं कितना चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पे एक छोटा मोटा लोन मिल जाए, लगभग मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ बीस हज़ार का, ठीक है, इक्कीस, चलिए इक्कीस हज़ार ही रहने देते हैं। तो अगर मैं इक्कीस हज़ार का लोन यहाँ पे अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि भैया इंटरेस्ट जो आपको यहाँ पे देना पड़ेगा वो हो जाएगा यहाँ पे तिरसठ सौ रुपया, ठीक है, तिरसठ सौ रुपया यहाँ पे इंटरेस्ट देना होगा। और रिपेमेंट आपको करना पड़ेगा मतलब सत्ताईस हज़ार तीन सौ, और लोन अमाउंट कितना है इक्कीस हज़ार, और साठ दिन के लिए हमें यहाँ पे टाइम मिलेगा। सारा चीज़ तो मुझे अच्छा लगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जैसे मैं प्रोसेस के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे चार डिटेल्स हमारे पास आ गया। पहला तो बोला गया कि भैया जो पर्सनल डिटेल्स है उसको आपको फिलअप करना है, फिर प्रोफेशनल डिटेल्स आपको सिलेक्ट करना है, आ, उसके बाद रेसिडेंट डिटेल्स आपको सिलेक्ट करना है, फिर आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट का डिटेल्स यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। इतना करने के बाद आपका जो भी लोन अमाउंट है वो अप्रूवल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये सारा प्रोसेस हम आगे प्रोसेस करेंगे, उससे पहले इस एप्लीकेशन का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हर एक डिटेल्स को पहले देख लेते हैं, क्योंकि अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैच नहीं होगा तो फिर हम लोन अप्लाई करेंगे भी तो लोन हमारा रिजेक्ट होगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो ये एप्लीकेशन कह रहा है कि भैया हम उन्हीं लोगों को लोन देते हैं जिसका एज लिमिट 18 साल है और वो salaried पर्सन हो चाहे इंडिविजुअल पर्सन हो, लेकिन वो भारतीय होना चाहिए, ठीक है। तो भारतीय आप तो होंगे ही। उसके बाद यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है कि आपका मिनिमम जो इनकम है ना वो सत्रह हज़ार होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप बीस हज़ार तक यहाँ पर आपका इनकम है तो चलेगा। इंटरेस्ट कितना लगेगा, तो इंटरेस्ट का जो रेंज कंपनी ने यहाँ पे मेंशन किया है छत्तीस परसेंट से लेके एक सौ बिरासी परसेंट पर एनम। तो यहाँ पर इंटरेस्ट ज़्यादा है, पहले मैं बता रहा हूँ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं और आगे चलकर मैं आप लोगों को बताता हूँ कंपनी जो कंपनी ने जो यहाँ पर बता रखा है। अब ये कंपनी कह रहा है कि भैया हम यहाँ पे डेली आपसे इंटरेस्ट लेंगे जीरो पॉइंट फोर परसेंट मान लेते हैं फ्लैट, जो कि एनुअल का कितना हो जाएगा एक सौ छियालीस परसेंट पर एनम। तो, तो अगर पचास हज़ार का लोन आप एक सौ अस्सी दिन के लिए लेते हैं तो टोटल आपको जो इंटरेस्ट देना होगा वो छत्तीस हज़ार देना होगा और प्रोसेसिंग फीस कंपनी का है पाँच हज़ार। टोटल आपको यहाँ पे जो है आ, जब आप रिपेमेंट करेंगे तो छियासी हज़ार आपका टोटल पैसा हो जाएगा, समझ रहे हैं। पचास हज़ार का लोन अमाउंट छियासी हज़ार बन रहा है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भैया अगर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है तो इस एप्लीकेशन के बारे में आप क्यों बता रहे हैं। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि इस एप्लीकेशन से आपको लोन नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? देखिए इंटरेस्ट ज़्यादा है। अब हमें बहुत सारे लोग इस एप्लीकेशन के बारे में कमेंट कर कर पूछ रहे हैं कि सर ये जो एप्लीकेशन है ये आरबीआई से रजिस्टर है या नहीं है। तो फिलहाल तो प्ले स्टोर पर जितना भी ऐप्स हैं वो आरबीआई से रजिस्टर ही होता है, लेकिन इसका रेटिंग अगर आप देखेंगे तो 2.6 का रेटिंग है, डाउनलोड है पाँच लाख। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रिव्यू क्या है। लोगों ने यहाँ पे इस एप्लीकेशन को मतलब एक तरह से ख़राब रिव्यू दे के रखा है और जिस भी एप्लीकेशन को ख़राब रिव्यू लोगों ने दिया है ऐसे एप्लीकेशन पर ट्राई नहीं करना है। हाँ, मान सकता हूँ कि बिना CIBIL SCORE का आपको लोन मिल सकता है, CIBIL SCORE आपका चेक नहीं करेगा, इनकम प्रूफ आपसे नहीं लेगा, लेकिन इंटरेस्ट तो उसके बदले में काफ़ी ज़्यादा है ना। तो इसीलिए इस एप्लीकेशन से ट्राई नहीं करना है अगर आप लो इंटरेस्ट पर लोन लेना चाहते हैं तो। बाकी ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है और ना ही मैं इस एप्लीकेशन का बुराई कर रहा हूँ, जो सच्चाई है वही मैं आप लोगों के सामने रखने का कोशिश कर रहा हूँ। अब इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, salary now advance salary loan. तो इच्छा आपका है, मैं अपना ओपिनियन बता दिया हूँ कि इंटरेस्ट क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, क्राइटेरिया क्या है, हर एक डिटेल्स, ठीक है। बाकी अगर आपको सच में पैसे की ज़रूरत है, नीड है, आप लोन लेना ही चाहते हैं तो एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी और लो इंटरेस्ट वाली लोन कंपनी से लोन लीजिए। सबसे पहले देखिए मोर वीडियो के सेक्शन पे जाइएगा तो हमने अपने चैनल पर बहुत सारे वीडियो आज तक अपलोड किए हैं और हर एक वीडियो में अलग-अलग लोन एप्लीकेशन के बारे में बताया। जैसे कि इस वीडियो में बताया कि personal loan कैसे मिलेगा बिना इनकम प्रूफ का, इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो के अंदर हर एक डिटेल्स को शेयर किया गया है। एनबीएफसी से रजिस्टर्ड कंपनी है, देखिए, अगर आपका CIBIL SCORE ख़राब है और आप लोन एप्लीकेशन पर ट्राई कर रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि हर एक लोन एप्लीकेशन आपका लोन जो है वो रिजेक्ट कर रहा है, तो छोड़िए ना, वेबसाइट पर जाइए और वेबसाइट पर ट्राई कीजिए। लेकिन कौन सा वेबसाइट पर ट्राई करना है उसको जान करके आप लोगों को दिखाऊंगा।
के लिए आपको इस वीडियो को देखना पड़ेगा।
सबसे पहले एप्लीकेशन का जो, जो वेबसाइट के बारे में बता रहा हूँ उस वेबसाइट का नाम देखिए।
इस वीडियो के अंदर उस एप्लीकेशन के बारे में पूरा डिटेल्स में मैंने बताया, जो कैसे कर कर अप्लाई करना है, ठीक है, क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया है, कितना दिन के लिए मिलेगा, कितना इंटरेस्ट लगेगा, हर एक डिटेल्स इसमें बताया है।
सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि सिर्फ वेबसाइट का नाम देखने से अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि मैं रिव्यू करने
इस प्रकार का देखिए, अब बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम ये होता है कि उनका एज लिमिट 18 साल होता है, लेकिन वो, वो अप्लाई कर देते हैं ऐसे एप्लीकेशन पर जहां पर एज का रिक्वायरमेंट इक्कीस साल, तो उसमें क्या होगा, लोन आपका रिजेक्ट होगा।
एप्लीकेशन के बारे में हर एक डिटेल्स मैं आप लोगों को शेयर करने जा रहा हूं, जो कैसे कर कर अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया है, कितना दिन के लिए लोन मिलेगा, कितना इंटरेस्ट लगेगा, क्या ये एप्लीकेशन से लोन लेना आप लोगों के लिए सही होगा या नहीं होगा, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगा।
तो यहाँ पे देखिए, इस एप्लीकेशन में जो है सिर्फ 18 साल आपका एज लिमिट है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं और इसमें 25,000 तक का लोन आपको देखने को मिलता है।
तो अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे
तो इस वीडियो को आप देख लीजिए, उस वीडियो के अंदर बताया। अब यहाँ पे देखिए, best loan application, best loan application का मतलब क्या होता है कि जो एप्लीकेशन जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है लोग लोन अप्लाई करें और उसको मिल भी जाए, तो ऐसे लोन एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हैं विदाउट income proof का, दो एप्लीकेशन का नाम बता रखा है, इस वीडियो को देखिए।
को यहाँ पे कराना पड़ेगा और जो भी लोन अमाउंट होगा वो इमीडिएट आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर रिसीव कर सकते हैं। और instant loan एप्लीकेशन का मतलब होता है कि हम ऐसे एप्लीकेशन पर ट्राई कर रहे हैं जहाँ पे सिर्फ एक से दो मिनट के अंदर लोन मिल जाए। तो फ्रेंड, अगर आपके पास income
इस प्रकार के अपने हिसाब से बहुत सारे वीडियो हमने अपने चैनल पर बना रखा है और उस वीडियो को देखकर आप सीख सकते हैं जो कैसे कर कर आपको personal loan मिल सकता है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो के अंदर जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दिया, आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए।
पर personal loan आप लोगों के सामने मेरा मोबाइल स्क्रीन है और यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, कंग्रेचुलेसन किरण, ठीक है।
इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।
यहाँ पे लोन जो है वो एलिजिबिलिटी में।